सत्तर और अस्ती की दशक में बॉलिवुड के कई अभिनेताओं ने खतरनाक विलन का रोल निभाय था और इन रोल्स की वजह से ही ये अभिनेता बॉलिवुड इंडस्ट्री में च्छा गए थे इनके किरदारों को आज भी दर्शक बेहत पसंद करते हैं और उन्ही किरदारों में एक नाम अभिनेता दिलीप ताहिल का भी लिया जाता है जो अपने दमदार अभिने की वजह से लोगों के बीच च्छा गए थे लेकिन आप इनके बारे में तो सब जानते होंगे पर क्या आप इनके बेटे के बारे में जानते हैं कि वो कौन हैं क्या करते हैं और कैसे दिखते हैं अगर आप भी इनके बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे साथ विडियो के एंड तक बने रहें साथ ही इस दमदार खलन के लिए आप हमारी विडियो को लाइक करना ना भूलें। दलीब ताहिल एक भारतिय फिल्म अभी नेता है। इनका जन्म 30 अक्टूबर 1952 को आगरा उत्तर प्रदेश में हुआ था। इन्होंने अपनी शिरुवाती पढ़ाई शेर वुड कॉलेज से पूरी की थी और ग्रा अगर बात करें इनके फिल्मी करियर की तो इन्होंने फिल्म अंकुर से बॉलिवुड में कदम रखा और इनके इस प्रदर्शन से कई निर्माता और निर्देशक प्रभावित हुए और इन्होंने अपनी फिल्मों में एक विल्लिन के रूप में कास्ट करने लगे। इन् और इन्हें वहाँ भी सफलता हासिल हुई दोस्तों आपको बता दें कि इन्होंने अपने करियर में 100 से भी ज्यादा सूपर हिट फिल्मों में काम किया है और इनकी एक आलबम भी लॉंच हुई थी जिस आलबम का नाम मेरी कहानी था इन्होंने अभी अपनी करियर को विराम लेकिन अगर बात करें इनके बेटे की तो इनके बेटे का नाम दुरूफ ताहिल है इनका जन्म लंडन में हुआ था और इनकी सारी पढ़ाई भी वहीं से पूरी हुई है अगर बात करें इनके करियर की तो ये एक मॉडल है और लंडन में ये कई तरह के ब्रांज के लिए मॉडिलिंग करते हैं और शायद ये जल्द ही फिल्मों में भी डेब्यू कर सकते हैं लेकिन अगर बात करें इनके लुक्स की तो ये लुक्स के मामले में काफी हंसम और डाशिंग है और ये सोशिल मीडिया पर आए दिन अपनी फोटोस भी शेयर करते रहते हैं तो दोस्तों आपको दलीब ताहिल के बेटे कैसे लगे आप हमें कॉमेंट बॉक्स में लिख कर जरूर बताएं साथ ही बॉलिवर्ड इंडास्ट्री से जुड़ी ऐसी ही खबरों को जानने के लिए आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले